जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई साइड होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी, मोईस्टेन आइड्रॉप डॉक्टर की परची से मिलने वाली दवा है, जिसका इस्तेमाल आँखों में सूखापन के लक्षनों के इलाज में किया जाता है, यह आँखों में चिकनाई लाता है, इस तरह यह जिशानी से अस्थाय राहर प्रदान करता है, यह आँखों की लाली और सूजन को भी कम करता है, मोईस्टेन आइड्रॉप का इस्तेमाल डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधी में केवल प्रभावित आँख में किया जाना है, इस दवा का इस्तेमाल करने स पहले अपने हाथों को धुएं, यह सलाह दी जाती है कि उपयोग से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें, इसे निर्धारित मात्रा से अधिक या बहुत कम प्रयोग न करें, डॉक्टर की सलाह के अनुसार सटीक खुराक और अवधी में इसका इस्तेमाल करे इस दवा के इस्तेमाल से लगाई गई जगह पर खुजली, जलन और चुभने की अनुभूती हो सकते हैं, यह आमतोर पर अस्थाई होते हैं और समय के साथ ठीक हो जाते हैं, हाला कि अगर वे बने रहते हैं या और बढ़ जाते हैं तो अपने डॉक्टर को सूचित करें, अपने कान, नाक या मूँ के साथ अचानक संपर्क में आने पर इसे तुरंत पानी से धोलें, यदि आपको इस दवा के किसी भी इंग्रीडियन्ट से अलजी है, या यदि आप कोई अन्य दवा ले रहे हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएं, इस दवा का इस्तिमाल करने क के बाद गाड़ी या भारी मशीनरी न चलाएं क्योंकि इस से आखों की रौशनी धुंदली हो सकती है, और गाड़ी चलाने की आपकी क्षमता प्रभावित हो सकती है, वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडि अगाद